गडेशाय नमाहा मा सरस्वती नमस्तु भ्यम प्रस्तुत हतेली एक 33 वर्षे महिला की है और इनके दो सवाल है एक है शादी से संबंदित दूसरा है उनके नौकरी से संबंदित कला निदान हाथ है और जातिका का सवाल है कि मेरी शादी कब होगी और मेरी नौकरी कब है तो मित्रों इस हतेली का मैं विवेचन करता हूं कि सबसे पहले हम गुरु के परवत को देखते हैं सबसे पहले मैं हतेली देख लूँ देखिए हतेली रेक्टेंगुलर शेपकी है और यह वाले परवत और यह वाले परवत जो शुक्र का परवत है और जो चंद्र का पर परवत हैं उनके मुकावले यहां पे चौड़ाई जदा है जब चौड़ाई जदा होती है नीचे शुक्र परवत पर और चंद परवत पर तो व्यक्ति का हाथ कला निधान हो जाता है तो कला से यह परिपूण हाथ है उंगलियां बुलकुल सीधी है और बहुत शोभिनिये है ओजस्व विता से भरी हुई है और इस प्रकार जब उंगली हतेली का अनुपात में सीधी खड़ी हो जाए तो यह बहुत अच्छा योग दिखाती है चलिए अब हम उंगलियों की जो तीसरी और जो पहली उंगली है उसकी भी विवेचना कर ले देखिए तीसरी उंगली इनकी पहली उंगली से काफी थोड़ी सी बड़ी आ रही है और जब यह बड़ी होती है तो व्यक्ति कला के छेत्र में अपना करियर बनाता है देखिए तीसरी उंगली पहली उंगली से थोड़ी सी लंबी है और बीच वाली उंगली का भी हाइट बहुत अच्छी है तो एक एक करके हम सब लेते हैं और इनके दोनों प्रश्णों का जबाब भी हम धुड़ते हैं तो देखिए मित्रों सबसे पहले मैं गुरू के परवत से स्टार्ट करता हूँ यह इनका गुरू का परवत और यह बहुत बड़ा अकार लिए हुए है लेकिन गुरू के परवत में जो मुझे लग रहा है देखिए यहां पे इनके बहुत अच्छे साइन भी बने हैं यहां पे एक देखिए स्क्वेर जैसा सा स्टितियों का जब हम इसमरण नहीं करते हैं तब ऐसी स्थिति हो जाती है तो यहां पर एक बहुत अच्छा ब्लॉक बन रहा है लेकिन वह धीरे धीरे वीक हो गया है और गुरु का परवज्जों है यह बड़ा हुआ है केंद्रिय भाव यहां से वीक हो गया है और इस तरफ की तरफ यह जोलगा गया है तो इजह की तरफ देख रहा है यह शनीप परवज्जों की तरफ देख रहा है इसलिए इसमें ठोड़ी सी मुझे डिप्रेशन इसमें डेबिली टेशन मुझे लग रहा परवत में और गुरू के परवत में जो progress line होती है वो भी ऊतिनी सफ़स्ट नहीं है और फिर थोड़ा सा धुंदली होके निकली है तो एक इनको काम करना पड़ेगा अपनी इस परधा में जब भी हम competition face करेंगे तो हमारा नंबर लगी जाएगा तो competition में इस परधा में यह बड़ी सक्सेस दिखाता है लेकिन थोड़ा सा मैं दुरभागे कहूंगा कि यह sign be weak हो गया है देखिए यहां पर थोड़ा सा weak हो गया है यहां से जा रहा है यहां वीक है और यहां वीक है जो मैं और देख पा रहा हूं गुरू के परवत पर देखिए यह वाला जो area है यहां पर आप देखिए disturbance दिखराएए अब यह age इनकी पड़ी करीब 16 से 19 साल के बीच की तो 16 से 19 साल के बीच में इनको health की बहुत गंभीर problem हुई ही होगी तो यह चीज दिखा रहा है गुरू का परवत और इसी कारण यह जो progress की line है और यह जो triangle है यह बिगड़ गया है तो इसको हमें पुनहा निर्मान करना पड़ेगा तो गुरू के परवत पर मुझे यह problem एक दिख रही है debilitation जो दब गये हैं और जब गुरू का परवत जब जाता है तो marriage में और नौकरी में यही एक कारण है सबसे बड़ा प्रमुक कारण अब इनका यही हतेली में मुझे लग रहा है कि गुरू के दब जाने से इनकी इनका जो जो दिव्य साइन थे वो म देने हैं लेकिन वो थोड़े से धूमिल हो गए हैं अगर हम उंगली की बात करें उंगली इनकी बहुत अच्छी है सीधी खड़ी है विल्कुल तो ग्यान और गुरुत्व तो मिलेगा ही मिलेगा अब इस उंगली पे अगर हमको परवत कोई समस्य दिखती है तो हम यह मान दिख रही है तो गुरु के परवत में समस्यां तो है ही यह हमारी पहली रेमेडी होगी हमें यहां पर गुरु ठीक करना पड़ेगा आईए मंगल के परवत को देख लेते हैं मंगल का परवत यहां बैठते हैं मंगल हमारे निम्न मंगल लोवर मंगल जो हमारे आंतरिक सररशना को हमारे सरेज सौक्स्टव को और हमारे पास क्या पराकरम है क्या उर्जा का इस्तर है इस बारे में बताते हैं अब यह है मंगल का परवत और मंगल का परवत में जो मुझे दिख रहा है देखिए यहां पे एक क्रॉस आ गया है और यहां पे भी एक क्रॉस दिख रहा है मंगल के परवत पर जब इस तरीके से क्रॉस बन जाएगा तो दामपत्य जीवन जो है उसमें बहुत सारी प्रॉब मंगल हैं यह इनकी दूसरी समस्या हो गई है जहां पर मंगल पर क्रॉस आ गया है और इसी क्रॉस के कारण जब यहां से लाइने चली है देखिए बहुत सारी नेगेटिव लाइने हैं जो निकल कर इस तरह आ रही इसकी विवेच नाम आकरी में करेंगे मंगल परवत की कुछ नेगेटिव लाइन से हम उसकी बारे में अभी करते हैं चर्चा आए बीच वाली उंगली देखिए मध्यमा उंगली बहुत लंबी है और पोरवा देखिए तो पहला पोरवा दूसरा पोरवा भी क्लियर है और तीसरा भी अच्छा बना हुआ है अगर परवत जो मध्यमा है बीच वाली उंगली अगर बड़ी हो जाए तो व्यक्ति को धन संपदा घर से भी मिलती है और व्यक्ति उस जातक ऐसे जातक और जातिका है उस संपत्ति को अपने जीवन अवधी में चार गुना छे गुना आठ गुना सोला गुना तक ले जाते हैं यह बात पक्की है अब हम अगर परवत पर अगर हम कुछ दिव्यसाइन देखने के कोशिश करें तो यह शनी का परवत अब बीच में से यह दब गया है तो जातक और जातिकाओं से यह बहुत महनत करवाता है महनत जब आखरी में करवा लेगा तो आपको एक बहुत परवत यहां केंद्रिय भाव में आ गया है शनी के परवत पर अब मैं कुछ और विवेचना करता हूं देखे शनी के परवत पर यहां पे एक बहुत बढ़ियां पदम का साइन बना हुआ है तो यह संपत्ति को बड़ी संपत्ति को जो इनको मिली है एक अपने परिवार मे मिली है वो भी शो करता है और साथ में यह जो पैसा पाइसा कमाओं वह भी शो करता नाहीं बहुत अच्छी बनी है इनकी ल latch की लाइन इसे ही हम lucky line और नौकरी की line कहेंगे किसमत की line कहेंगे लेकिन थोड़ा सा यह देखिए यहां पे weak पड़ गई है उतनी fine नजर नहीं आरी sharp नहीं है यह ब्लंट हो गई है यहां पे जो पदम का चिन्न बना है यह तो बहुत गजब है साथ में यहां पे जो इनकी heart line है वो कर देगा अब जो कमी मुझे विष्णू sign में दिख रही है उसको हम थोड़ा सा और गौर करके देखिए यह विष्णू sign बना हुआ है और यहां पे यह बन गया है तो यह ऐसा आइलेंड अगर विष्णू sign पे बन जाता है तो यह थोड़ा खतरनाक हो जाता है और जो ची दिले हो जाएगा सबसे पहले तो आपके विष्टित्तम में दिले हो जाएगा उसके बाद आपका करियर ठिले हो जाएगा आप जो संपत्तियां का मादा है यह और शनी परवत करियार पैसा और दांपत्य यह सब डिले हो जाएगा कटेगा नहीं डिले हो जाएगा तो विश्णु सिंबॉल पे यहां पे एक आइलेंड का बन जाना यह थोड़ी सी दिक्कत दे रहा है बाकी शनी का परवत बहुत अच्छा है और अगर हम अगर इस हार्ट लाइन की बात करें तो हार्ट लाइन का हार्ट ल परवत की भी उगली अच्छी है और मुझे थोड़ा सा यहां पर डिटोरिशन दिख रहा देखें यहां पे आलेंड बन गया तो अब जब यहां आलेंड बन जाएगा परवद अगर थोड़ा सा भी डिस्टर्व्द हो जाता है तो विस्तार का जो कारक है सूरे हमारे विस हुए है वो मैंने बता दी इसका परवत बहुत बढ़िया है और हम थोड़ा इन का करीब लिजय मिलेगी विस्तार मिलेगा लोग आपको जानेंगे अपकी गुडविल ये शब इजाफा होगा विक्टरी का साइन बना हुआ है अब यही साइन उतना शार्प देखिए यह लाइन तो ठीक है लेकिन यह लाइन थोड़ी इसी मोटी हो गई है खर यह चलेगा लेकिन विक्टरी का साइन है और यहां से आप देख रहे हैं जो पैतरिक संपत्ती है वो भी इनको मिलेगी और बहुत अच्छी खासी मिलेगी यह अगर आप देखेंगे तो यह इनके जो ग्यान की रेखाspl जो मैं देख पा हुँ बहुत फाइन लिकली है बहुत fine लिकली है यहां पे भी एक रेखा मैं देख पा रहा हूँ यह ग्यान की रेखा होती है और यह जो रेखा होती है यह हमें occult science की और ले जाती है जोतिश की तरफ ले जाती है और जो रहसमय विद्या है यह वो पढ़ने के लिए सीखने के लिए प्रेरित करती है ज्यान की रेखा यहां होती है जो ठीक बनी है तो ज्यान तो इनके पास अच्छा है और मैंने इस सूर्य परवत की बारे में बताया और इनको पैत्रिक संपत्ती मिलेगी मिलेगी लाइन बहुत अच्छी बनी हुई है आए बुद्ध का परवत देखते है जो अब हमको खास इनकी जो मैरिज का सवाल है बुद्ध का परवत देखिए बहुत अच्छा उठा हुआ है यह परवत नैना भी राम परवत है बहुत अच्छा बना हुआ है देखिए कितिनी अच्छी हाइट ली है उसने और केंद्रिय भाव में बुलकुल खड़ा है यहां पे मुझे एक ट्राइंगिल दिख रहा है एक ट्राइंगिल में देख पा रहा हूं जो थोड़ा सा वीक पड़ गया है उतना शार्प नहीं है लाइने बलंट हो गई है लेक आते हैं उगली है और उगली लगव दो सुरे उंगली के तीसरे पॉरवे तक पहुंच रही है देखेए तीसरे पॉरवे तक पहुंच रही हैं यहाँ इनको थोड़ा सा नाकून बढ़ा लेना है यह एक रेमेडी में बुद्ध की दे रहा हूं थोड़ा सा नाखुन बढ़ा लेना है ताकि यह सूर्य उंगली के पहले पोर्वे तक आ जाए यहां तक आ जाए और यह नाखुन ऐसा बढ़ जाएगा तो इनके इस परवत को भी बल मिलेगा यह भी परवत दांपत्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है मेरेज लाइन देखिए इनकी यह मेरेज लाइन है और यहां से यह दो मुखी हो गई है देखिए यही प्रॉबलम है इनको अब और जिस हसाब से यह प्लेस है यह बता रही है कि इनकी शादी 27 और 28 यह तो आखरी हो गया है जब भी लाइन पर वाय बन जाता है तो डिले करता है मेरेज को आज यह 33 साल की है पांस च्छे साल यह लेट हो गई है इनको रिमेडी पांस से शे साल पहले कर लेना था तब इनकी वास्तविक जो वैवाहिक आयू है उसमें इनकी शादी हो जाती अब यह क्यों बना है यह इसलिए बना है क्योंकि यह चनी के परवत पर एक यव बना है गुरू का दब जाना और यहां पर दो कुरासा जाना जब अगर यह तीनों चीजे इतनी ज़्यादा प्रॉमिनेंट हो जाएंगी तो यह मैरिज को अफेक्ट कर देती हैं इसलिए यहां पर वाय बन लिया है तो यह अगर हम यह वाली समस्यां दूर कर लेंगे तीनों तो वह अपने आप दूर हो जाएगी तो खेर मैं दूंगा ही दूंगा आए आउटर मंगल की बात करते हैं इनका बहुत जबर जस्त है दूसरा ऐसा परवयत है जो मुझे बहुत घजहब लग रहा है जमकदार है सोशल वैल्यूज इनकी बहुत अच्छी नेट्वर्क बहुत अच्छा है बहुत सक्षम लोग इनके ग्रुप में रहते हैं क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं क्योंकि यहां पे देखिए उपर से एक आफशूट निकल कर आउटर मंगल पे चला गया है अब अगर माइंड लाइन का कोई भी आफशूट आउटर मंगल पे चला जाए तो एक तो होता है कि दुश्मन कभी भारी नहीं पड़ता है और बहुत अच्छे लोगों का साथ मिलता है यह है नेम फेम समान समाज में यह तो पक्का इनको मिलेगा क्योंकि यह लाइन बहुत आउटर मंगल को बहुत अच्छा कर दिया है समाजिक वैल्यूज जो सोसाइटी की वैल्यूज होती है यह सब इनके पास बहुत अच्छी है चंद्र का परवत देखिए यह भी बहुत साफ सुत्रा है मनोवरेती मन की शक्ति इनकी बहुत अच्छी है और जो इनके पास विचार आते हैं अगर यह उसे लिखना चालू करें तो क्योंकि यह जो राइटर फॉर्क बना है आउटर मंगल पर यही बता रहा है कि इनमें लिखने की कैपैसिटी बहुत है इनको कवि सुरक्षा को लेकर जीवन में हम कितने सुरक्षित है जो सुरक्षा का भाव होता वो प्रदान करती यह भी इनका बहुत अच्छा है और चौहती लाइन बीन की बहुत बढ़ियां है जो यहां तक तो बनी है चौहती लाइन बताती है हमको मुक्ष कि हम आखिरी बे जीवन जीकर भगवान के पास जा पाएंगे या नहीं तो यह चार लाइने बनी है चार बाजमाने देखिए यह है केतू का परवत और यह देखिए यह लाइन मैं बना रहा हूं अब आप देखिए यह लाइन ऐसी यह लाइन ऐसी ऐसी यह दोनों के तु wnगों के साइन है देखें मितरों कभी भी इस प्रकार का साइन बन रहा है या ऐसा जाकर एसा बन रहा है जिसको हम पहाड कहते हैं या मांटें जो हम शेप बनाते हैं अगर इस तरह assistant के केतु परवत पर बन रही है तो वह केतु ही है तो केतु यहां बहुत इनके अच्छे बैठे हुए हैं और केतु अच्छे होने के कारण यह सुन्दर भी बहुत होंगी बहुत खुबसूरत होंगी बहुत अच्छा केतु का साइद मना है तो नायाब चीजों की प्राप्ति इ करते हैं स्टैम का करते हैं कोई कोई का करते हैं तो इस प्रकार जब लोग कलेक्शन करते तो नायाब चीजों का उनके पास होता ही होता है कुछ लोग परस का करते हैं घड़ी का करते हैं तो इनका केतू बहुत गजब है और यह बहुत अच्छी बात है कि केतू बहुत अच् तो ये भी बताता है कि ऐसी जाती का बहुत सुन्दर हैं यहां पे जो मुझे नसों का साइन दिख रहा है ये थोड़ा सा बताता है कि निउट्रिशन की कमी है शरीर के अंदर और ये जब दाग ऐसा पढ़ जाता है थोड़ा नसों का तो ये कमर के नीचे हमको होने वाली प् पाय दे दूँगा वह अभी ठीक हो जाएगा जो इनकी आवसर की लाइने तें चार लिए बनी हुए हैं अफसर की जो बहुत अच्छी है इनकी जो का ङूठा मैं थोड़ा सा विचार कर लू देखे कितनी संताने है एक 2 3 4 और ये पाँच पाच संताने हैं जिसमें से कन्या संताने ज्यादा दिख रही है मुझे उनकी पांस अंताने हैं काम शक्ति इनकी बहुत अच्छी है अपना अधिकार यह नहीं छोड़ेंगी क्योंकि नीचे से अंगुठा अच्छा मोटा मोटा पन लिए हुए हैं और अंगुठा मोटा बन लेता है तो काम शक्ति अ अच्छा बना है और यहां पर बुद्धा आई बना हुआ है जो संपत्ति को दिखाता है कि इनके हाथ में संपत्ति होगी और संपत्ति यहां से भी हमें पता लग रही है शनी की उंगली से उपर की जो इक्षा शक्ति है वह भी अच्छा है उपर से जो अंगूठा है वह म साथ में इसने जीवन रिखा है उसको भी इसमें गूथ लिया है तो जो इनका बालपन है चाइल्डूड है उसमें जरूर इनको कुछ कुछ समस्यां रही होगी यहां पर जो मैंने पहले ही बताया है तो ऐसे लोग स्वतंत्र नहीं हो सबस्क्ön इनका बच्पन जो है वह सारे ने 137 रहती है यह बता रहा है कि हम माइन लाइन आगे चलती है तहसे में लाइंपे बहुत सारे बहुत सारे थोड़े-स धर मिलमा यहां बड़ा हुआ है और माइंड लाइन फाइन नहीं है यहां आकर तूट गई है और फिर आगे चली है यहां से फाइन है यहां से फाइन है लाइन तो सेकंड इनके जो जीवन का है सेकंड पार्ट 35 के बात वाला यह तो अच्छा जाने वाला है यह आफशूट की बात मैंने बता ही दी है अब मै माफ कीजिए यह लिकली है शुक्र परवत से इनकी लख लाइन लिकली है यहां तक आई है फिर अलग हटके दूसरी लाइन लिकली है जो आगे जाकर यहां मैंड लाइन पर समाप्त हो गई है अब क्यों समाप्त हो गई है क्योंकि यहां से देखिए एक राहू लाइनों की ब लग कट गया है इनने महसूस भी कर लिया होगा यह कि मेरा लग कट गया है अब देखिए 32-35 देखिए मैं 32 साल से बताओ 32-33 तक आते आते देखिए यहां पर एक यव पड़ गया है तो 32 और 33 के बीच में इनको ऐसा लगेगा कि इनका जीवन रुक गया है क्योंकि यहां पर लग लैन खतां हो गई है लेकिन एक लग लाइन फिर हटके चली है और वह जाकर हार्ट लाइन पर खतां हो गई है फिर आप देखिए colonial चली है जो शनिपरवत तक पहँँच गई है तो एक यहां पर इनको चेंज मिलेगा जीवन में 34 के आसपास इनको एक बहुत बढ़ियां चेंज मिलेगा जीवन साकारात्माग हो जाएगा लाइन हटके चल रही है और फिर 55 साल बाद जब यह 55 की हो जाएंगी तो भी इनको एक बहुत अच्छा थ्रस्ट मिलेगा और एक बहुत बड़ा बिजनेस चालू करेंगी तो लक जहां से कट रहा है वहा यह है इनकी माइंड लाइन और बहुत बारीक रेखा जो पूरी तरह स्पस्ट नहीं है यहां से यह मनिका ट्रेंगिल क्लोज होना चाह रहा है जैसे यह क्लोज हो जाएगा तो इनके पास धनसंबदा बढ़ जाएगी मैं एक यहां पर यव भी देख पा रहा हूं है लाइन इनकी लग लाइन पर देखिए यहां पर ने यहां पर एक यव भी आ गया है यह आगया है है तो इनकी खास दो उनका लख उठाना है जो अभी आके बंद हो गया है इनका 32-33 के असपास लेकिन यहां से हमको वापस अच्छा लख मिलेगा जीवन रिखा इनकी भारी जा रही है यहां से भारी है यहां से भारी है और इक्जैक्टलि आप देखिए यहां पर यह 32-33 के आसपास यह बहुत प बना पूरी जो इनकी जीवन रखा वा जाकर शक्र परवद के अंदर चलिए जारी है तो इनको से बाहुत लाब मिलेगा बाहँत कि रबिदा शक्र परवद यह उन्हों उह पड़ जाती है जीवन रखा तो हमको बहुत लाब देती है इनकी हार्ट लाइन देखिए हार्ट लाइन पर मैंने विश्णु सिंबॉल बनाया ही था और बताया भी था कि यहां पर यव पड़ गया है अब इनकी हार्ट लाइन थोड़ी से भारी जा रही है और फिर कुछ इशूज भी है इनको हेल्ट के जो इनको 49 के आसपास सामना कर भी है जो मुझे खास प्रॉब्लम दिख रही है अब इनके सवाल को मैं रिपीड कर दूं इनका था सवाल की मुझे मेरी नौकरी के बारे में में बताइए और मेरी शादी के बारे में बताइए तो शादी शादी तो मैंने बताएगी 26-27 मिन की शादी हो जानी थी और इन्हों इसने रेमेडी लेने में थोड़ा सा लेट किया है इसलिए 5-6 साल पीछे आ गये हैं और यह गुरू का परवत दबा हुआ है इसका खास इलाज करना है एक मोटी रेखा भी यहां से दोड़ रही है तो खास मुझे गुरू का परवत इसलिए रेमेडी देनी है मंगल परवत दो क्रॉस बने हुए हैं इसके कारण इस छेत्र से बहुत सारी नेगेटिव रेखाय निकल रही है जिसने जो गार्जेन एंजिल लाइन है यह वाली इसको भी धुमिल कर दिया है देखिए यह गार्जेन एंजिल लाइन थी इनकी लेकिन यह भी मिट गई है और तीसरा जो या तो इनको जीवन में जो चाहिए है वो तुरंत मिलेगा छे महने के अंदर मिलेगा और जहां तक इनके मेरिज की संभावना है मैं विदिन येर लेके चलता हूं रेमेडी करते जाईए विदिन यह उनके शादी हो जाएगी और जो इनकी नौकरी का सवाल है वो भी गुरू के मंतर करेंगे नौकरी करें मैं समझता हूं साल भर में यह दोनों चीज से निव्रित हो जाएंगी आछा करता हूं आपको मेरा एनेलिसिस पसंद आया होगा मित्रों तो मेरे चैनल को भी लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और मित्रों सब्सक्राइब जरूर करिए श्री गणेशाय नमाहा मास अरस्वती नमस्तु भ्यम स्टे ट्यूंड